नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में बर्ड फ्लू की दस्तक, इक्कीस सौ छियानवे पक्षियों को दी गई मौत। दक्षिण भारत के बाद अब बर्ड फ्लू ने झारखंड में भी दस्तक दे दी है। एक अधिकारी ने बताया है कि रांची के पोल्ट्री फार्म में 1745 मुर्गियों सहित कुल इक्कीस सौ छियानवे पक्षियों को मारा गया है। यही नहीं, सोलह सौ संतानवे अंडों को भी नष्ट कर दिया गया है। नमूनों में एवियन इन्फ्लुएंजा एच फाइव एन वन की पुष्टि हुई है। वहीं रांची सरकारी पोल्ट्री फार्म में बर्ड फ्लू के मामले सामने आने के बाद झारखंड की चंपाई सोरेन सरकार भी अलर्ट हो गई है। राज्य सरकार ने इसे लेकर सतर्कता बरतने का निर्देश जारी किया है। पीटीआई भाषा की रिपोर्ट के मुताबिक केरल के कुछ जिलों में बर्ड फ्लू के मामले सामने आने के बाद मंगलुरु समेत कर्नाटक के सीमावर्ती इलाकों को हाई अलर्ट पर रखा गया है। वहीं कर्नाटक पशुपालन विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि फिलहाल कोई भी कदम उठाने से पहले केरल की स्थिति पर नजर रखी जा रही है। यही नहीं, केरल से मंगलुरु तक चिकन लाने के लिए सड़क परिवहन पर भी निगरानी रखी जा रही है। बता दें कि केरल से बड़ी मात्रा में चिकन मंगलुरु आता है। मुआवजे की मांग को लेकर ग्रामीणों ने रांची रिंग रोड किया जाम। रांची के रिंग रोड के ढाहू टोली में बीती रात हुई सड़क हादसे में दो युवकों की मौत मामले में बुधवार शाम रामपुर तुपुदाना रिंग रोड को ग्रामीणों ने जाम कर दिया, जिससे वाहनों की लंबी कतार लग गई। घटना की सूचना पाकर मजिस्ट्रेट सह अंचलाधिकारी प्रभात भूषण सिंह, नामकुम थाना प्रभारी इंस्पेक्टर ब्रह्मदेव प्रसाद, खरसी दाग ओपी प्रभारी चूड़ामन अंचल निरीक्षक दल बल के साथ मौके पर पहुंचे और ग्रामीणों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन वह नहीं माने। मृतक के परिजन 20-20 लाख रुपए मुआवजा की मांग कर रहे थे। मामला शांत नहीं होता देख खिजरी विधायक राजेश कच्छप सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंचे। विधायक की पहल के बाद एशियन पेंट्स प्रबंधन ने दोनों मृतक युवक के परिजनों को सवा सवा लाख रुपए हिट एंड रन केस के तहत दो दो लाख दिलाने का सहमत हुआ है। पूर्वी सिंहभूम के पोटका बीडीओ के खिलाफ मुखिया संघ ने खोला मोर्चा। पूर्वी सिंहभूम जिले के पोटका के बीडीओ अभय द्विवेदी के खिलाफ मुखिया संघ ने बुधवार को उपायुक्त कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन करते हुए डीसी को ज्ञापन सौंपा है। इसमें बीडीओ पर मुखिया समेत अन्य पंचायत प्रतिनिधियों के खिलाफ आपत्तिजनक शब्द का प्रयोग करने का आरोप लगाया है। साथ ही बीडीओ को अविलंब हटाने की मांग की है। उपायुक्त को सौंपे ज्ञापन में बताया गया है कि मंगलवार को चुनाव संबंधी चर्चा के लिए बीडीओ ने दोपहर 12 बजे प्रखंड में एक बैठक बुलाई थी। बैठक में सभी मुखिया समय पर पहुंच गए, लेकिन बीडीओ अभय द्विवेदी डेढ़ बजे तक खुद नहीं पहुंचे। बीडीओ के आने की अनिश्चितता देख कई मुखिया जरूरी कार्य की वजह से अपने पंचायत के लिए निकल गए, जबकि कुछ सभागार में मौजूद रहे।
नाबालिग बच्चियों को दिल्ली ले जा रहे दो दलाल हिरासत में। पश्चिमी सिंहभूम के मनोहरपुर की दो नाबालिग बच्चियों को बहला फुसलाकर काम दिलाने के नाम पर दिल्ली ले जाने की कोशिश का एक मामला बुधवार को सामने आया है। इस मामले में मनोहरपुर जीआरपी ने सोनुआ निवासी कबियन जोजो व राजेश बुढ़ को हिरासत में लिया है। जीआरपी आगे की कार्रवाई में जुट गई है। बता दें, पुलिस ने बताया है कि आरोपी दलाल राजेश व कबियन दोनों नाबालिग बच्चियों को उत्कल एक्सप्रेस से बुधवार को दिल्ली ले जाने वाले थे। बुधवार की सुबह आरोपी दोनों बच्चियों को लेकर स्टेशन पहुँचे, जहां प्लेटफॉर्म संख्या एक पर ट्रेन का इंतजार कर रहे थे। इसी दौरान पुलिस ने गुप्त सूचना पर मनोहरपुर लोकल पुलिस, जीआरपी व आरपीएफ के साथ दलालों से पूछताछ की। दलालों ने नाबालिगों को दिल्ली ले जाने की बात स्वीकार की है। Jharkhand में हीट वेव का अलर्ट जारी। Jharkhand के 11 जिलों का तापमान 40 डिग्री के पार हो गया है। दो दिन Jharkhand के अलग अलग हिस्सों में हुई हल्की बारिश के बाद तापमान फिर से बढ़ने लगा है। Jharkhand में पछुआ हवाएँ चलने लगी है और इसके साथ ही गर्मी बढ़ने लगी है। मौसम विभाग ने हीट वेव का येलो अलर्ट जारी किया है और कहा है कि 28 अप्रैल तक Jharkhand के अलग अलग हिस्सों में हीट वेव की स्थिति रहेगी। बता दें, अभिषेक आनंद ने कहा है कि 25 और 26 अप्रैल को कोल्हान प्रमंडल के तीनों जिलों पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम एवं सरायकेला खरसावां जिले के साथ साथ उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के बोकारो एवं धनबाद जिले में कहीं कहीं हीट वेव की स्थिति देखी जाएगी। नक्सलवाद खत्म करने के लिए भाजपा सरकार जरूरी, भूपेंद्र भाई पटेल। लोकसभा चुनाव का यह महापर्व पीएम मोदी को तीसरी बार देश की सेवा का दायित्व सौंपने के लिए है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि Jharkhand की जनता इस बार भी लोहरदगा संसदीय क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी समीर उरांव को 13 मई को कमल के फूल पर बटन दबाकर पीएम नरेंद्र मोदी को तीसरी बार पीएम बनाने के लिए अपना आशीर्वाद देगी। यह बातें गुजरात के सीएम भूपेंद्र भाई पटेल ने बुधवार को भाजपा प्रत्याशी समीर उरांव के नामांकन के बाद हुई एक जनसभा में कही है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि नक्सलवाद को खत्म करने के लिए भाजपा की सरकार जरूरी है। बता दें, भाजपा प्रत्याशी समीर उरांव के नामांकन के बाद गुमला के करौंदी बगीचा में एक जनसभा हुई, जहां मुख्य रूप से गुजरात के सीएम भूपेंद्र भाई पटेल शामिल हुए, जहां उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि यह महापर्व Jharkhand का नसीब चमकाने का पर्व है। पलामू से बीडी राम ममता भुइयां ने किया नामांकन। पलामू लोकसभा सीट पर 13 मई को पहले चरण में वोटिंग होगी। इसके लिए उम्मीदवारों के नामांकन की प्रक्रिया जारी है। नामांकन के सातवें दिन दो प्रमुख उम्मीदवारों ने अपने नामांकन पत्र दाखिल कर दिए हैं। बता दें, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और दो बार से सांसद चुने जा रहे Jharkhand के पूर्व डीजीपी बीडी राम ने बुधवार को अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। इनके नामांकन में केंद्रीय मंत्री और पूर्व सेना प्रमुख जनरल वीके सिंह शामिल हुए। इनके अलावा प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी भी पलामू पहुँचे थे। इधर बीडी राम ने नामांकन करने से पहले डाल्टनगंज के छह मुहान स्थित काली मंदिर में पूजा अर्चना की। बाद में उन्होंने निर्वाची पदाधिकारी के कार्यालय में जाकर नामांकन दाखिल किया है।
लोहरदगा से बीजेपी के समीर उरांव व चमरा लिंडा ने दाखिल किया नामांकन। पहला चरण के मतदान के लिए Jharkhand में सियासी हलचल तेज है। इसे लेकर नामांकन का दौर जारी है। हर दिन कोई न कोई प्रत्याशी अपने समर्थकों के साथ नामांकन दाखिल कर रहा है। इसी क्रम में लोहरदगा लोकसभा सीट से बुधवार को तीन प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल किया है, जिसमें भाजपा प्रत्याशी समीर उरांव, बिष्णुपुर विधानसभा क्षेत्र के झामो विधायक चमरा लिंडा निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में तथा लोक अधिकारी पार्टी के प्रत्याशी रामचंद्र भगत ने पर्चा दाखिल किया है। भाजपा प्रत्याशी समीर उरांव ने नामांकन दाखिल करने के बाद रोड शो भी किया है, जिसमें पार्टी के तमाम बड़े नेता समेत कई कार्यकर्ता भी मौजूद थे। लोहरदगा से चार अपराधी होंगे तड़ीपार। लोहरदगा जिला प्रशासन ने भंडरा प्रखंड के चार अपराधियों के खिलाफ तड़ीपार करने की कार्रवाई शुरू कर दी है। इनके खिलाफ डीसी सह जिला दंडाधिकारी की ओर से नोटिस जारी किया गया है। नोटिस का जवाब मिलने के बाद जिला दंडाधिकारी की ओर से तीन माह के लिए अपराधियों को तड़ी पार करने की दिशा में कार्रवाई शुरू कर दी गई है। एसएसपी हरीश बिनजामा ने इन अपराधियों को तड़ी पार करने की अनुशंसा डीसी से की थी। पुलिस ने बताया है कि भंडरा थाना क्षेत्र के रिजवान अंसारी, अरमान अंसारी, मेहंदी अंसारी एवं अम्बेरा गांव निवासी कुलदीप लोहरा को तड़ी पार करने का नोटिस भंडरा पुलिस द्वारा दिया जा चुका है। बोकारो में कंस्ट्रक्शन कंपनी से 9 लाख की लेवी मांगने वाले दो गिरफ्तार। बोकारो जिले के चतरोचट्टी थाना क्षेत्र में पुल पुलिया निर्माण करने वाली कंपनी से 9 लाख रुपए लेवी की मांग की गई थी। इस मामले में 13 अप्रैल को सेक्टर 6 थाना में मोबाइल नंबर नब्बे पैंसठ इक्कीस सत्ताईस सत्रह के धारक को आरोपी मानते हुए कंपनी की ओर से प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। मामले की गंभीरता को देखते हुए बोकारो के पुलिस अधीक्षक पूज्य प्रकाश ने सिटी डीएसपी आलोक रंजन के नेतृत्व में एक पुलिस टीम का गठन किया। टीम को मामले के उद्भेदन की जिम्मेदारी सौंपी गई। सिटी डीएसपी आलोक रंजन के नेतृत्व में बनी टीम ने तकनीकी शाखा का सहारा लिया, अपराधियों के बारे में पता लगाया और बुधवार को सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। लातेहार से पंचायत सेवक चार हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। पलामू एसीबी की टीम ने बड़ी कार्रवाई की है। लातेहार जिले के महुआडांड़ प्रखंड के चटकपुर के पंचायत सेवक अनेश्वर प्रसाद को चार हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया। पंचायत सेवक की गिरफ्तारी रविवार को ब्लॉक परिसर में स्थित क्वार्टर से हुई है। गिरफ्तार करने के बाद एसीबी की टीम पंचायत सेवक को अपने साथ ले गई। बताया जाता है कि पंद्रहवें वित्त के तहत चटकपुर पंचायत के गोठ गांव में योजना संख्या पच्चीस बाई दो हज़ार तेईस चौबीस के तहत साठ हजार रुपये की लागत से डाडी कूप मरम्मती का कार्य किया गया था, जिसमें प्रथम किस्त के रूप में पंद्रह हजार व द्वितीय किस्त के रूप में इक्कीस हजार रुपये का भुगतान किया गया। शेष चौबीस हजार रुपये के भुगतान के लिए पंचायत सेवक अनेश्वर प्रसाद से लाभुक ने कही, जिस पर पंचायत सेवक ने लाभुक से चार हजार रुपये रिश्वत की मांग की थी।
ग्रामीण विकास विभाग ने संविदा पर नियुक्त कर्मचारियों की सेवा नियमित करने से किया इनकार। ग्रामीण विकास विभाग ने संविदा पर नियुक्त एक सौ बानवे कर्मचारियों की सेवा नियमित करने से इनकार कर दिया है। इन कर्मचारियों ने हाई कोर्ट के आदेश के आलोक में विभाग में सेवा नियमित करने के लिए आवेदन दिया था। ग्रामीण विकास विभाग के इस फैसले से सरकार के विभिन्न विभागों में संविदा पर कार्यरत कर्मचारियों की सेवा नियमित करने से इनकार किए जाने की आशंका जताई जा रही है। राज्य के विभिन्न विभागों में संविदा पर कार्यरत कर्मचारियों ने सेवा नियमित करने की मांग को लेकर उनसठ रिट याचिका दाखिल की थी। बता दें, वर्ष 2018 से 2023 तक की अवधि में दायर इन याचिकाओं में ग्रामीण विकास विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग, स्वास्थ्य विभाग, भवन निर्माण विभाग, पेयजल विभाग, जल संसाधन विभाग, गृह और निदेशालयों को प्रतिवादी बनाया गया था। देश को तोड़ने वाला है कांग्रेस का घोषणा पत्र, संजय सेठ। रांची सांसद सह भाजपा प्रत्याशी संजय सेठ ने कहा है कि कांग्रेस के मंसूबे इस देश को लेकर हमेशा ही बांटने वाले और बर्बाद करने वाले रहे हैं। इस बार कांग्रेस ने जो घोषणा पत्र लाया है, जनता उनके मुंह पर कालिख पोतेगी। चुनावी कार्यालय में बुधवार को पत्रकारों से बातचीत करते हुए श्री सेठ ने कहा है कि कांग्रेस का घोषणा पत्र देश को तोड़ने वाला और हिंदू मुस्लिम को लड़ाने वाला पत्र है। उन्होंने हमेशा हमेशा हिंदू मुसलमान कर समाज को बांटने का काम किया है। श्री सेठ ने कहा है कि वर्ष 2013 में जब कांग्रेस की सरकार थी, तब इन लोगों ने सांप्रदायिक लक्षित हिंसा अधिनियम के नाम से एक विधेयक लाया था। यह इतना खतरनाक विधेयक था जिसमें यहाँ बैठे सारे लोग उसकी चपेट में आते। Jharkhand सहायक अध्यापकों ने की जनवरी से चार प्रतिशत वार्षिक वृद्धि देने की मांग। Jharkhand राज्य प्रशिक्षित सहायक अध्यापक संघ का एक शिष्टमंडल डीएसी राजेश कुमार पासवान से मिला। सहायक अध्यापकों की समस्याओं के समाधान को लेकर ज्ञापन सौंपा। मौके पर राज्य कमेटी के प्रदेश प्रधान सचिव सुमन कुमार ने डीएसी से कहा है कि सहायक अध्यापक नियमावली 2021 में वार्षिक वृद्धि चार प्रतिशत जनवरी में देने का प्रावधान है, लेकिन 2024 में जनवरी से चार प्रतिशत वार्षिक वृद्धि अभी तक नहीं दिया गया, जो विभागीय लापरवाही को दर्शाता है। दूसरी सेवा पुस्तिका संधारण पर भी चर्चा की, जिस पर डीएससी ने इस पर कार्य करने की बात कही है। पेपर लीक मामले में हजारीबाग पुलिस टीम सम्मानित। बिहार लोक सेवा आयोग के शिक्षक भर्ती परीक्षा के तीसरे चरण के प्रश्न पत्र लीक मामले का खुलासा करने में बिहार पुलिस को सहयोग करने वाली हजारीबाग पुलिस की टीम सम्मानित हुई है। बिहार पुलिस की आर्थिक अपराध इकाई के एडीजे नैयर हसनैन खान ने हजारीबाग के एसपी अरविंद कुमार सिंह को इस संबंध में प्रशंसित पत्र भेजा है। उन्होंने कहा है कि बिहार पुलिस के अभियान में Jharkhand के हजारीबाग जिला बल के इन आठ पदाधिकारी का योगदान सराहनीय रहा है। इस कार्य से आम जनता में पुलिस के प्रति विश्वास बढ़ा है।
धनबाद में अवैध खनन रोकने के लिए क्या है इंतजाम? Jharkhand high court. Jharkhand high court के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस ए के राय की खंडपीठ में बुधवार को धनबाद में बंद खदानों में अवैध खनन के चलते मौत की घटनाओं को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। इस मामले में हाईकोर्ट ने बीसीसीएल से जवाब मांगा है। अदालत ने प्रबंधन से पूछा है कि बंद पड़े खदानों में अवैध खनन रोकने के लिए क्या इंतजाम किए गए हैं। अदालत ने दो सप्ताह में बीसीसीएल को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। बता दें, इस संबंध में विजय jha की ओर से जनहित याचिका दाखिल की गई है। प्रार्थी की ओर से अदालत को बताया गया है कि वर्ष 2022 में धनबाद में बीसीसीएल की बंद पड़ी खदान में एक ही दिन में 23 लोगों की मौत अवैध खनन के दौरान हुई थी। एंबुलेंस और स्कूल बसें जाम में नहीं फंसे Jharkhand high court. Jharkhand high court ने रांची में ट्रैफिक व्यवस्था पर सुनवाई करते हुए नियुक्त के संबंध में गृह सचिव से जवाब मांगा है। अदालत ने गृह सचिव से पूछा है कि ट्रैफिक पुलिसकर्मियों के रिक्त पदों को भरने के लिए क्या कार्रवाई हो रही है। पुलिसकर्मियों को वाहनों के स्पीड चेक करने वाले उपकरण, गलत पार्किंग में लगे वाहनों को उठाने के लिए टोइंग ट्रक आदि की व्यवस्था कब होगी। अदालत ने ट्रैफिक एसपी से कहा है कि एंबुलेंस एवं स्कूल बसों पर विशेष नजर रखें ताकि वे जाम में नहीं फंसे। अदालत ने सुझाव दिया है कि फिलहाल कुछ अतिरिक्त पुलिसकर्मियों एवं होमगार्डों के जवानों की सहायता से ट्रैफिक व्यवस्था को सुदृढ़ किया जा सकता है। बता दें, ट्रैफिक एसपी ने बताया है कि रांची में तीन सौ इकहत्तर ट्रैफिक पुलिसकर्मी हैं, जबकि 900 पद स्वीकृत है। रिक्त पदों को भरने के लिए गृह विभाग को आवेदन दिया गया है। Kalpana Soren 29 को नामांकन करेंगी। गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए इंडी गठबंधन की प्रत्याशी पूर्व सीएम Hemant सोरेन की पत्नी Kalpana Soren के नामांकन को लेकर बुधवार को पार्टी के जिला कार्यालय में बैठक हुई। इसमें प्रत्याशी के नामांकन और इस मौके पर होने वाली Cm champai Soren की सभा के बारे में कार्यकर्ताओं को जानकारी दी गई। साथ ही चुनाव जीतने संबंधी कई टिप्स भी दिए गए। बता दें, राज्यसभा सदस्य सरफराज अहमद ने बैठक में कार्यकर्ताओं को अपने पक्ष में अधिक से अधिक वोट कराने और चुनाव जीतने के कई टिप्स दिए हैं। उन्होंने कहा कि जिन बूथों में अपने समर्थक हैं वहां अधिक से अधिक वोट दिलाने का प्रयास करें। जहां हम कमजोर हैं वहां भी पूरा जोर लगाना है ताकि किसी भी बूथ में हम कमजोर न पड़े। बता दें, झामुमो जिला अध्यक्ष संजय सिंह ने बताया कि Kalpana Soren आगामी 29 अप्रैल को नामांकन कराएंगी। इसके लिए वह 28 अप्रैल को हवाई मार्ग से गिरिडीह आएंगी। धन्यवाद।